नमस्कार दोस्तो इस मूवी में हम कारला नाम की लेडी को देखते हैं जो अपने तीन बच्चों के साथ रहती है कारला काम खतम करके घर आती है तो देखती है कि विली गैराज में अभी भी काम कर रहा है अब वो उसे रेस्ट करने को कहती है फिर जब वो सोने के लिए रूम में जाती है तो कोई अंजान सक्ति उसे थपड रसीत करती है फिर उसके बाद वो सक्ति उसे उठा कर बेट पर पटक देती है फिर तकी से उसका मूँ ढखकर जब अरदस्ति उसका रेप करने लगती है च सब उसके साथ क्या हुआ इस हाथसे से कारला के तीनों बच्चे काफी डर जाते अब कुछ देर बात कारला अपने रूम में होती है तो अचानक सारी चीजे बिनने लगती है यह देख कारला डर के मारे अपने बच्चे को लेकर घर से बाहर आ जाती है अब वो बच्चों को प्रेंड के घर चली जाती है इसके बाद Billy अपनी मा से पूछता है उसके साथ क्या हुआ था वो कुछ नहीं बताती है और सोने को बोलती आ है कर राद ऐसा क्या हुआ जो तुम्हें यहाँ आना पड़ा वो बताती है कल राद किसी ने यहाँ यहाँ रयुक्ष किया थ Means कारला बच्चों को लेकर एक बीच पर चली जाती है अब रात को ये सभी वापस अपने घर आ जाते हैं अब कारला अपने बच्चों को सुला कर खुद भी सोने जाती है तभी वहां उसकी फ्रेंड आ जाती है जो रात वहीं रुखने वाली थी अब दूसरे दिन कारला अपन के बारे में बताती है उसको कारला की बाते बेटुकी लगती है इसके बाद डाक्टर उसकी कुछ टेस्ट करके वहां से वापस बेज देता है अब रात को कारला जब नहा रही होती है तभी बात्रूम का दर्वाजा बंद हो जाता है यह देख कारला डर जाती है तभी वह पेला नहीं था, दो आत्माओं को अपने साथ लाया था, और उन दोनों आत्माओं ने उसे पकड़ रखा था, इसके बाद वो अपने पैर पर छीलने के निसान दिखाती है, जो कल राच उन आत्माओं ने खिया था, ये सब देख डाक्टर को लगता है कारला ने ये निसान भी बनाए है, और डाक्टर उसे अकेले न सोने का सला देता है, और कहता है ये सब तुमारा ब्रहम है, अब डाक्टर कारला को छोड़ने उसके घर जाता है, और घर देखने के बाद कहता है कि ये सब उसके अकेले पन के कारण हो रहा है, अब वो कारला से पास्ट के बारे म मौत हो गई इसकी वजह से उसे बिली को अकेले पाड़ना पड़ा इसके बाद दूसरे आदमी के साथ उसे दो लड़किया हुई लेकिन वो भी उसे छोड़कर चला गया अब डाक्टर वहां से चला जाता है अब अगले शीन में वो अधे से सकती सभी बच्चों के सामने उस सुनाती है पर किसी डाक्टर को इसकी बात पर विश्वास महीं होता है सभी समझते हैं कारला हेलो नियशन का सिकार हो गई है अब कारला अपने बॉइफ्रेंड जेरी से मिलती है और इस सब के बारे में वह उसे कुछ नहीं बताती है काफी देर टाइम एक्स्पेंड करने क के बाद कारला अपने घर जाती है और जाकर सो जाती है फिर रात दो बजे वह अंजान सक्ति फिर से उसके पास जाती है और उसे किस करने लगती है फिर वह उसके कपड़े खोल देती है और नीद में उसके साथ मजे लेकर चली जाती है अब कारला की नीद खुलती है तो उ इसके साथ नीद में भी मज़े ले रही है और अब वह बहुत परसान हो गई डाक्टर उसे समझाता है यह सब उसका है कारला डाक्टर पर गुसा करती है क्योंकि वह उसकी बात मानने को तैयार ही नहीं था अब कारला अपने दोस्त को यह सब बताती है तो उसे भी विश्वा अब अगले सीन में हम देखते हैं कि कारला एक बुक्साफ में से दो पैरा नॉर्मल इंवेस्टिगेटर को पकड़कर अपने घर लाती है और उन्हें बताती है कि वह आत्मा जब आती है तो रूम का समान अपने आफ ही इलने लगता है और कमरा अपने आफ ही थंडा हो जा है और उन्हें इनकी बातों पर यकीन हो जाता है फिर उनकी मदद करने को तयार हो जाते हैं फिर वह वहां एक यंथ लगाते हैं अब रात को आत्मा कारला के नजदीक आने की कोशिस करती है पर व間 उसे जी शू नहीं पाती है जिससे वहाँ चिंगारी निकलने लगती है औ तारला बहुत खुश होती क्योंकि वो आत्मा उसे नहीं चूपा रही थी। अब अगले दिन स्टुडेंट अपने प्रोफेसर के पास जाकर तस्वीर दिखाते हैं। वो उसे और भी सबूत इकठा करने को कहती है। अब ओ दोनों अपनी टीम को लेकर एक शिट अप तयार करने लगते हैं। अब रात में सभी लोगों की निग्रानी में कारला उस आत्मा को पुकाती है। जिससे वो आत्मा बहर आती है। जिसे देख सभी हैरान हो जाते हैं। कारला को खुशी होती है क्योंकि बाकी लोग भी उसकी बातों पर विश्वास करने लगे थे फिर प्रोफिसर अपने स्टुडेंट से कहती है कि उन्हें इस इंटिटी को पकड़ना होगा ताकि वह कारला को परसान न करे इसके बाद यह सब अपना सेटप हटा कर वहां से चले जाता तभी कारला का बॉइफ्रेंट जेरी वहां आता है और वहां लोगों को देख उनके बारे में पूशता है तो कारला उसे अपनी आप बीती बताती है जेरी उनसे करता है मेरे रहते तुमें कोई भी इंटिटी परसान नहीं कर सकती है अब वो कारला को एक देश पहन कर आने को बोलता है अब कारला उसे पहनने बेडरूम में जाती है काफी देर होने के बाद जेरी बेडरूम में जाता है और देखता है कोई अधिश सक्ति उसके उपर चड़ी होई है और उसका रेप कर रही है तब ही बिली वहाँ आता है और अपनी मा को हास्पीटल ले जाता है अब जेरी ढक्टर से बताता है आला के सरीट पूर कोई चड़ा हुआ था और उसका रेप कर रहा था लेकिन वहाँ कोई दिख नहीं रहा था अब वो आला से बीना मिले वहां से चला जाता है अब कारला बहुत हतास हो गई थी पर प्रोफेशर उस अधिस सक्ति से कारला को निजात दिलाने के लिए एक नया डूब्लिकेट घर तयार करते हैं जो कारला के घर के तरह ही था जिस पर वो हीलियम लिक्विट का सिलेंडर लगा देते हैं जिससे वो उस इंटिटी को जुब्लिकेट घर में आ जाते हैं और सारा सिस्टम ख़राब करके उसी हिलियम लिक्विट से कारला पर हामला करती है लेकिन तभी सिलेंडर फट जाता है और वह इंटिटी वहें पर बर्व बन जाती है supremacy अब अगले दिन कारला अपने घर में वापात जाती है जहां पर व जाती है और इसी के साथ यह मूवी समाप्त हो जाती है थाइंक्स पॉर वाचिंग